यहाँ पर 21 वर्ष से 30 वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। जो भी कैंडिडेट बाईस पाँच उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर इक्कीस पाँच दो हज़ार दो के बीच के कैंडिडेट ही इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। यानी कि दोस्तों 21 वर्ष से 30 वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप सभी को बताएंगे, यहाँ पे सीआरपीएफ पुलिस फोर्स यानी कि दोस्तों सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की भर्ती निकल के आ चुकी है। कौन-कौन से कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे, कहाँ पे आपकी भर्ती होने वाली है, कितने लेवल के आधार पर सैलरी आपकी बढ़ाई जाएगी, सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में मिलेगी। यहाँ पे दोस्तों बिना टाइम गवाए आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे कि इस भर्ती की स्टार्टिंग डेट तो आपको लास्ट में बताएंगे, लेकिन इस भर्ती की एडमिट कार्ड की डेट बता दें आपको। तो यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आप देख पा रहे होंगे जो कि यहाँ पे तेरह छः दो हज़ार तेईस के बीच में आपका, यानी कि तेरह छः दो हज़ार तेईस के ही यहाँ पे इसी तारीख को आपका एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। और दोस्तों आप सभी को बताएंगे एडमिट कार्ड जारी करने के बाद आपका रिजल्ट भी यानी कि एग्ज़ाम भी हो जाएगा। एग्ज़ाम के तकरीबन दसवें दिन के बाद ही आपका रिजल्ट भी हो जाएगा, यानी कि आ जाएगा। इस फॉर्म को अप्लाई यानी कि आवेदन कैसे करना होगा, तो ऑनलाइन माध्यम से बिल्कुल आपको अप्लाई यानी कि आवेदन करना होगा। दोस्तों यहाँ पर पोस्ट के बारे में बात करेंगे, यानी कि किस पोस्ट के लिए कितनी सैलरी आप सभी को दी जाएगी। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि सब इंस्पेक्टर के पदों पर, जो आरओ के पदों पर भर्ती निकाली गई है ग्रुप बी में, उसमें लेवल छठवें के आधार पर आपकी पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से ग्यारह हज़ार दो, यहाँ पे एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये प्रति मंथ इस भर्ती में सैलरी आपको दी जाएगी। सब इंस्पेक्टर यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सब टू के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है, वहाँ पे ग्रुप बी में आप देख पा रहे होंगे छठवें वेतन के आधार पर सैलरी आपकी बढ़ाई जाएगी, जो कि पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये प्रति मंथ इस भर्ती में सैलरी आपकी कर दी जाएगी। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे सातवें लेवल के आधार पर सैलरी दिखाई जा रही है, लेकिन यहाँ पे आप सभी को सही जानकारी बताएंगे तो छठवें लेवल के आधार पर आपकी सैलरी बढ़ाई जाएगी। इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी हो चुका है। कहाँ से डाउनलोड करना है वो भी आप सभी को मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, कैसे डाउनलोड करना है वो भी आप सभी को बता दूंगा। नहीं तो ऐसे इस तरीके से ये मतलब कि डाउनलोड आप नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि तीसरा पद यहाँ पे देख पा रहे होंगे सब, सब इंस्पेक्टर टेक्निकल के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है ग्रुप बी के पोस्ट, यानी कि पोस्ट आप देख पा रहे होंगे जो कि ग्रुप बी है। और यहाँ पे लेवल आप देख पा रहे होंगे यानी कि छठवें लेवल के आधार पर आपकी सैलरी पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये प्रति मंथ इस भर्ती में सैलरी आपकी कर दी जाएगी। सब इंस्पेक्टर सिविल मेल के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है यहाँ पे ग्रुप बी आप देख पा रहे होंगे। और यहाँ पे सैलरी पे के बारे में बात करेंगे तो छठवें लेवल के आधार पर पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये प्रति मंथ इस भर्ती में सैलरी आपकी कर दी जाएगी। यहाँ पर आप अगला पोस्ट देख पा रहे होंगे जो कि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर यहाँ पे टेक्निकल के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है ग्रुप सी के पदों पर निकाली गई है, आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पे पाँचवें लेवल के आधार पर सैलरी आपकी जो है उनतीस हज़ार दो सौ रुपये से बानवे हज़ार तीन सौ रुपये प्रति मंथ इस भर्ती में सैलरी आपकी कर दी जाएगी। अगला पोस्ट आप देख पा रहे होंगे जो कि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे दोस्तों इसमें ग्रुप सी के पदों पर जो भर्ती यानी कि ये ग्रुप सी के पदों पर भर्ती निकाली गई। सैलरी आपकी तो पाँचवें वेतन के आधार पर निर्धारित की गई है, जो कि उनतीस हज़ार दो सौ रुपये से तिरानवे हज़ार तीन सौ रुपये प्रति मंथ इस भर्ती में सैलरी आपकी कर दी जाएगी। एज के बारे में बात करेंगे और यहाँ पे पोस्टें कुल कितनी निकाली गई हैं तो आपको यहाँ पे सबसे पहले बता दें, तभी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे जो कि सब इंस्पेक्टर आरओ के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है, यूआर के लिए आठ, ईबी यहाँ पे ईडब्ल्यूएस के लिए कैंडिडेट जो हैं उनके लिए दो पदों पर, ओबीसी के लिए यहाँ पे पाँच, एससी के लिए यहाँ पे तीन, एसटी के लिए एक पदों पर, टोटल और टोटल उन्नीस पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। अगले पोस्ट के बारे में बात करेंगे तो आप देख पा रहे होंगे जो कि यूआर के लिए दो पदों पर, ईडब्ल्यूएस एक पदों पर भर्ती निकाली गई है, ओबीसी के लिए दो, एससी के लिए यहाँ पे एक, एसटी के लिए एक, टोटल और टोटल सात पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप इसी प्रकार से चेक कर पा रहे होंगे कि कुल पदों पर कितनी, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि सिविल मैन के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है, यानी कि सिविल मेल के पदों पर टोटल और टोटल बीस पदों पर भर्ती, और यहाँ पे सब इंस्पेक्टर टेक्निकल के टोटल टोटल एक सौ छियालीस पदों पर भर्ती निकाली गई है दोस्तों। यहाँ पे इसी प्रकार से आप लास्ट में देख पा रहे होंगे जो कि टोटल और टोटल पंद्रह पदों पर भर्ती निकाली गई है। यहाँ पे सारी भर्तियों के बारे में बात करेंगे तो यूआर के कैंडिडेट पचासी पदों पर भर्ती इनके लिए निकाली गई है, ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पे तेईस पदों पर, ओबीसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे छप्पन पदों पर, एससी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे बत्तीस पदों पर, एसटी के लिए सोलह, टोटल और टोटल दो सौ बारह पदों पर यहाँ पे भर्तियाँ निकाली गई हैं। तो दोस्तों बिना टाइम गवाए चलिए शुरू करते हैं वीडियो। आप सभी को पूरी जानकारी आप सभी को इसी वीडियो में दी जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों आइए बात कर लीजिए, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि CRPF sub inspector group B and ASI group C के पदों पर भर्ती निकाली गई है। कैसे फॉर्म को अप्लाई करना होगा, टोटल और टोटल यहाँ पे पोस्टों के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि एक सौ बारह पदों पर टोटल भर्तियाँ निकाली गई हैं दोस्तों। यहाँ पे आइए बात कर लीजिए कि ये भर्ती कितने तारीख से स्टार्ट कर दी जाएगी, यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की ये जो भर्ती आई है वो कितने तारीख से स्टार्ट कर दी जाएगी, क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपके लगने वाले हैं, तो ये सभी सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में दी जाएगी दोस्तों। बस वीडियो को आप पूरी जा-, पूरी कंप्लीट देखते रहिएगा, सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में मिल ही जाएगी दोस्तों। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि तीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे, यानी कि आपको बताएंगे कि इक्कीस वर्ष से तीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे, वो भी सब इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे फॉर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के लिए, यहाँ पे असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के पदों के लिए जो भर्ती निकाली गई है वो अठारह वर्ष से पच्चीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई यानी कि आवेदन कर पाएंगे। एज रिलैक्सेशन, एज में छूट के बारे में आप सभी को बताएंगे दोस्तों। तो एज में छूट आपको बता दें तो सभी कैंडिडेट के लिए एज में छूट निर्धारित यहाँ पे की गई है। सीआरपीएफ सब इंस्पेक्टर आरओ के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है उसमें भी छूट दिखाई यानी कि दी गई है।
सरपटों के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है उसमें भी आपको छूट दी जाएगी। टेक्निकल यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सिविल एएसआई के पदों पर, टेक्निकल के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है उसमें आप सभी को भर्ती में छूट दी जाएगी। भर्तियों की अलग अलग आधार पर आपकी एज में छूट दी जाएगी। दोस्तों टोटल वैकेंसी के बारे में बात करेंगे तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे दोस्तों, जो कि टोटल वैकेंसी है यहाँ पे 212 पदों पर निकाली गई है। और यहाँ पे दोस्तों आप सभी को बताएंगे कि आपको बता ही दिया कि अलग अलग पोस्टों के आधार पर आपकी सैलरी भी निर्धारित की गई है। तो आप सभी को यहाँ पे बता दें कि कौन कौन सी डिग्री होनी चाहिए यहाँ पे सब इंस्पेक्टर पदों के लिए। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि फिजिक्स से आपको बता दें कि फिजिक्स से यानी कि साइंस साइड से आपका सब्जेक्ट कोई भी हो तो कंप्लीट किया होना चाहिए और आप सभी के पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए। यहाँ पे दूसरा पोस्ट जो है उसमें बैचलर डिग्री आपके साथ आपके पास होनी चाहिए, फिजिक्स और मैथ सब्जेक्ट के साथ पास किया होना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे आपको बता दें कि ये जो सब इंस्पेक्टर टेक्निकल के पदों पर भर्ती निकाली गई है उसके लिए बीए बीटेक की परीक्षा कंप्लीट की होनी चाहिए। इंजीनियरिंग भी दोस्तों यानी कि बीए बीटेक इंजीनियरिंग आपको कंप्लीट की होनी चाहिए। और भी जानकारी के लिए आप सभी को बता दें कि दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट से जाकर आप सारी जानकारी ले पाएंगे, यानी कि ऑफिशियल वेबसाइट पर इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन, ऑफिशियल लिंक जारी कर दिया गया है, आप वहीं से जाकर सारी जानकारी भी ले पाएंगे। दोस्तों यहाँ पे आप सभी को बताएंगे कि ये जो लास्ट वाली भर्ती है इसमें यानी कि सिविल मेल के पदों पर यानी कि इंस्पेक्टर सिविल मेल के पदों पर जो भर्ती निकाली गई उसके लिए सिंपल और सिंपल टेन प्लस टू यानी कि बारहवीं के पास भी कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों डिप्लोमा की डिग्री आपके पास होनी चाहिए। यहाँ पे आप आपको बताएंगे असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर टेक्निकल के पदों पर जो भर्ती निकाली गई उसके लिए सिंपल और सिंपल दसवीं के पास भी कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। और आप सभी को बता दें कि रेडियो इंजीनियरिंग भी आपको कंप्लीट किया होना चाहिए दोस्तों, तभी इस फॉर्म को आप आवेदन कर पाएंगे। कंप्यूटर भी आपको किया होना चाहिए, बीएससी की डिग्री भी आप सभी के पास होनी चाहिए दोस्तों, कम से कम आपके पास बीएससी की डिग्री ज़रूर होनी चाहिए। सब इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए जो भर्ती निकाली गई है यानी कि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि इसके लिए सिंपल और सिंपल दसवीं के पास भी कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। सिविल इंजीनियरिंग की कोर्स भी आप सभी को कई यानी कि कंप्लीट की होनी चाहिए। यहाँ पे आपको बताएंगे कि इस भर्ती की अधिक जानकारी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट से जाकर सारी जानकारी भी ले पाएंगे। दोस्तों यहाँ पे पोस्टों के बारे में तो आपको पहले ही बता ही दिया जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दिया गया था। यहाँ पे आप सभी को बताएंगे कि मेल और फीमेल कैंडिडेट की एलिजिबिलिटी के बारे में। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे मेल कैंडिडेट के बारे में बात करेंगे, जो कि मेल कैंडिडेट की यहाँ पे हाइट के बारे में सबसे पहले बात करेंगे तो यहाँ पे 170 सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए। एसटी कैंडिडेट के लिए एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए दोस्तों। फीमेल कैंडिडेट के बारे में बात करेंगे तो आप देख पा रहे होंगे जो कि सारे कैंडिडेट के लिए यानी कि एस सी, एस सी और ओबीसी और जनरल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए। ओनली एसटी कैंडिडेट के लिए एक सौ चौवन सेंटीमीटर की हाइट हो फीमेल कैंडिडेट की, फिर भी इस भर्ती में जा पाएंगी।
यहाँ पे चेस्ट के बारे में बात करेंगे तो आपको बता दें कि दोस्तों चेस्ट यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ओनली फॉर मेल कैंडिडेट के लिए निर्धारित किया गया है। यहाँ पे जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के मेल के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे दोस्तों जो कि 80 प्लस फाइव यानी कि 80 से 85 सेंटीमीटर यानी कि स्पेंड करने पर 5 सेंटीमीटर का चेस्ट आपका और भी होना चाहिए, वो भी यहाँ पे आइए बात कर ली जाए एसटी कैंडिडेट के लिए तो 76 से लेकर 81 सेंटीमीटर का चेस्ट आपका कंप्लीट होना चाहिए। यहाँ पे दोस्तों बात करेंगे कि फीमेल कैंडिडेट की, तो यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट का चेस्ट बिल्कुल भी निर्धारित नहीं किया गया है। यहाँ पर दोस्तों आइए बात कर लीजिए इस भर्ती की स्टार्टिंग और लास्ट डेट क्या होने वाली है, तो यहाँ पे आप सभी को बताएंगे। इस भर्ती में स्टार्टिंग डेट और लास्ट डेट क्या निर्धारित की गई है वो भी आप सभी को यहाँ पे आइए बता दें। तो यहाँ पे दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट के बारे में बात करेंगे तो आप देख पा रहे होंगे जो कि इस भर्ती में इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इस भर्ती की यानी कि इस भर्ती का ऑफिशियल डेट यहाँ पे निर्धारित कर दिया गया है, जो कि देख पा रहे होंगे एक पाँच दो हज़ार तेईस को निर्धारित कर दिया गया है। लेकिन इस भर्ती की लास्ट डेट के बारे में बात करेंगे यानी कि लास्ट डेट तो इक्कीस पाँच दो हज़ार तेईस की इस भर्ती की लास्ट डेट निर्धारित की गई है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एक पाँच दो हज़ार तेईस को ही ये फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे इस भर्ती की एग्ज़ाम डेट के बारे में बात करेंगे तो एग्ज़ाम डेट इक्कीस पाँच दो हज़ार तेईस से ही निर्धारित किया जाएगा। यानी कि दोस्तों 21 से लेकर 25 वर्ष के, यानी कि 21 से लेकर 25 के बीच में ही निर्धारित आपका एग्ज़ाम किया जाएगा, वो भी जून के मंथ में। एडमिट कार्ड भी आपका तभी जारी किया जाएगा, जो कि एडमिट कार्ड के बारे में आप सभी को तो पहले ही बता ही दिया दोस्तों मैंने। और यहाँ पे आप सभी को बताएंगे कि इस भर्ती में एप्लीकेशन फ़ीस कितना आपका लगने वाला है। तो यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बात करेंगे तो आपको बताएंगे दोस्तों जो कि इस भर्ती में एप्लीकेशन फ़ीस आपकी यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एसआई पोस्ट के लिए जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपये यहाँ पे निर्धारित किए गए हैं, यानी कि दो सौ रुपये। और एएसआई पोस्ट के लिए जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपये निर्धारित किए गए हैं। एससी एसटी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि जीरो रुपये यानी कि फीस बिल्कुल भी नहीं लगेगी। आल कैटेगरी की फीमेल कैंडिडेट की बिल्कुल भी फीस नहीं लगेगी दोस्तों। कैसे पेमेंट जमा करना होगा तो पेमेंट के बारे में आपको बताएंगे। तो आप सभी को ऑनलाइन माध्यम से ही बिल्कुल और बिल्कुल पेमेंट को जमा करना होगा, जो कि क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और नेट बैंकिंग के माध्यम से पेमेंट को आप बिल्कुल जमा कर पाएंगे। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आप सभी को पसंद ही आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर जो भी नए कैंडिडेट हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा लें। जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए और जहाँ कहीं भी इस भर्ती में कुछ भी ना समझ में आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, हम आप सभी को रिप्लाई करके ज़रूर बताएंगे। दोस्तों आप सभी को एक ज़रूरी बात बता दें कि आप अपने किस राज्य और ज़िले से बिलोंग करते हैं, आप अपने राज्य और ज़िले का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, ताकि आपके राज्य और ज़िले से कोई भी नया नोटिफिकेशन, कोई नई भर्ती निकल के आएगी तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बता सकें। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।